एलो फ्रेंड्स केसे हैं आप लोग उभीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे मैं भी ठीक हूँ और आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ अपने जुलरे की कलेक्शन सेट हमारे पास क्या-क्या है हम वो आपको दिखाने लगे हैं आप भी इनको देखकर अपने लिए इस तरह की जुलरी लेख सकते हैं क्योंकि जो कि बहुत अच्छी लगती है अभी तो मैं आपको सेट ही दिखाऊंगी और फिर कभी जैसे भी टाइम मिलेगा तो मैं सेट को पहन कर भी आपको दिखाऊंगी तो आईए देखते हैं हमारा पहला सेट और ये देखिए ये है हमारा फर्स्ट सेट इसमें आप देखेंगे ये है हमारा गले का निकलिस ये कुंदन का निकलिस है सारा कि इसमें कुंदन लगे हैं ये देखिए ये कुंदन है और ये नीचे मोती का वर्क है सारा और सारा ये golden भी है और white भी है बाकी इसमें कोई color नहीं है और ये है इसके earring इसमें भी कुंदन और beads का काम है और ये भी है इसका earring और साथ में ये टीका है इसका मांग टीका तो ये है इसका पूरा set जो की पहनने के बाद बहुत सुन्दर लगता है जहरे पर जैसे माथे पर जब ये टीका आ जाता है पूरे माथे को भार देता है जब ये टीका आ जाता है और फिर कानों में आपने दोनों साइड ये earring इसमें रखे होते हैं तो आपका face बहुत भरा बहुत अच्छा occasionally लगने लग जाता है उसके बाद जब आपके गले में भी ये set होता है ये necklace आपकी बिल्कुल गले से इसका बिल्कुल छोटा करने का भी है थोड़ा सा बढ़ा करने का भी है जैसा भी आप चाहें इसको वैसा ही कर सकते हैं इसको हमने कई बार सूट के सा पहना है पंजाबी सूट होता है आप उसके साथ भी पहन सकते हैं आप गरारा सूट है उसके साथ भी पहन सकते हैं आप इसको लहंगे के साथ भी पहन सकते हैं आपको इसको साड़ी के साथ पहना है तो खाली एरिंग और इसके ये पहनिये आपको बहुत प्यारा लुट द और इसका ये है कि गुल्डन और सिल्वर दोनों काम हो साड़ी पर या ड्रेस पर आपकी दोनों सब के साथ ही है चलता है तो आपनों बताईएगा आपको ये सेट कैसा लगा हमें इंतजार रहेगा आपके कमेंट्स का और अगला सेट मैं आपको दिखाती हूँ अब और ये ह ग्रीन कलर का मोती, कुंदन और नग इसमें तीनों चीज लगे हूँ है आप देखिए ये है इसका टी का ये है एरिंग और ये है इसका डबल हार इसमें दो है हार जोकि सिंगल चेन में है ऐसे ये डिजाइन है डबल है लॉंग सेट है ये और इसको लहेंगे पर या जा सकता है बहुत सुलर लगता है ये ग्रीन कलर का है इसके जो ये मोती है ये ग्रीन कलर के है इसके बीच में ये नग का काम है उपर ये इसके कुंदन का काम है कुंदन मोती और नग तीनों लगे हुए है इसमें की सिल्वर और गुल्डन दोनों की टच भी है ये इसका मा यहेंगे पर भी ऐच्छा लगेगा। इसको आप अगर आपने टूटल रेड कलर की ड्रेस पहनी हैं, रेड़ साडी हैं, और प्लेज़ पहना हैं, यह पphet्लोच यह चाल लेहँगाईगाई, और आपने फ्लेиваем लोडका पहना हैं, और लाइट Haggreymi अगे किशा अचाया तो आपने उसके उपर भी ये पहना है, तो ये उसके उपर भी बहुत सुन्दर लगेगा, इतने colors के साथ यह set जाएगा, और बहुत खूब सुरत लगने वाला है ये, ये देखे, ये dark green, जो bottle green होता है, वो इसके मूती है, फिल्कुल green color का bottle green इसके मूती है, ये necklace है इसका, long necklace है ज्यादा short नहीं होता है, ये है इसका set है, और जब पहनने के बाद ये बहुत ही खूब सुरत लगता है, जैसे कि आगे त्योहाज शुरू होने वाले हैं, तो आप इस तरह के set को भी अपने wardrobe में रख सकते हैं, आपका jewelry box में इस तरह का, एक set होना बहुत जरूरी है, क्यू मनाते हैं, heavy dresses के साथ आप इस तरह के set को try कर सकते हैं, और चलिए आप दिखाते हैं आपको next item अपना, और आईए, अब ये next अपना set देखते हैं हम, जो कि उसकी ये तो है जुमकिया, और साथ में ये है set, ये है temple design सा है, इसमें ये आगे ये भगवान जी की तरह ये मूर्तियां हैं, ये दिखिए, मूर्ति वाला set है ये, ये चोड़ाई में बस इतना ही फैलता है, और उपर गले में से चोड़ा हो जाता है, और नीचे गले पर बहुत ही खुबसूरत लगता है, और ये है golden और blackish, ये इसमें इस तरह का color आ रहा है, अब metal तो ये पता नहीं इसको क्या कहते हैं, लेकिन पहन के ये बहुत सुन्दर लगता है, इसको मैंने अपनी white color की एक साड़ी के साथ ट्राई किया था, white साड़ी है मेरी green border की silk की, उस साड़ी के साथ एक marriage में पहना था, वह बहुत ही हैवी हो जाएगी, इसको आप लहंगे के साथ ट्राई कर सकते हैं, ये भी long set है, इसको लहंगे के साथ पहनिए या इसको साड़ी के साथ पहनिए और देखिए कितना खुबसुरत लुक देगा, इसका ये नीचे का जो ये टिक्की है ये बहुत चोड़ा है ये, ये देखि पहन कर इतना खुबसुरत लगा था ये, आप इस तरह का कुछ ट्राई कर सकते हैं लेके, और हर कलर की ड्रस के साथ चलता है, बहुत ड्रस के साथ चला है ये, किसी एक ही कलर के साथ ये नहीं चला, काफी कलर के साथ हमने इसको पहना है आईए, अब नेक्स दिखाती हूँ मैं आपको, और ये नेक्स्ट है चोकर डिजाइन, जो चोकर हम बिल्कुल ये गले से लगता हुआ होता है, ये भी ऐसे पैख ही है और बाहर रखा हुआ नहीं जा रहा था निकाल कर भी, तो मैं आपको इसी में ये लगा हुआ दिखा रही हूँ, ये चोकर डिजाइन है, जो कि इसके ये एरिंग्स है साथ में, और ये है, इस पर नग और मोतियों का काम है, ये इसका मांगटी का है, ये चोकर का डिजाइन है, गुल्डन कलर की लुक है, और सिल्वर इसमें नग है, बारिक बारिक नग का काम है, इसमें ये नग लगे होए हैं, ये नग का काम है और इसमें नीचे मोती हैंगिंग है सारी, इयरिंग में भी मांगतीके में भी और नेक्लेस में भी इसमें जो चोकर है उसमें भी मोतीयों को हैंग किया गया है, सभी हैंगिंग हैं, हैंग होते रहते हैं ये हैं, बाकि नग का काम है ये, साड़ी, लहंगा, दूनों में आप किसी के साथ भी यह चलेगा अपकी शरारा ग्रारा ड्रेस है, उसके साथ भी चलेगा और अब एक यह कलेक्शन देखिए यह है इसके एरिंग और यह है लॉंग नेकलेस है यह भी यह ऐसे है, टिक्की है इसकी और उसपर यह गुलाब के फूल उभरे हुए डेजाइन है इसके चार उतरफ गुलाई में और यह पूरी चेन पर भी यहां हाफ तक मतलब यह गुलाब के फूलों का उभरा हुआ बड़ा ही सुन्दर डेजाइन है और पहन के इतना सुन्दर लगा था ना मुझे पूछा था सभी ने कि यह कहां से लिया है यह इस सेट के लिए सभी काफी लोगोंने बहुत जड़ाऊ है यह कितने ऐसा गूल्ड में बनता है और लेकिन हमें नहीं हम आर्टिफिशली पहना है हमने यह प्यारा बहुत है सेट इसको रेड कलर की रेड एंड औरेंज कलर की साड़ी है बनारसी सिल्क की जिसके साथ हमने इसको पहना था यह इसकी एरिंग है यह रिंग में भी उपर यह गुलाब के फूल का उभरा हुवा डिजाइन था और बाग में यह नीचे टिक्की है और यह सारा इसके जो यह फूल गुलाब के उभरे हुए है इसी से इस सेट की का फिशू है चलिए आज हम इतनी ही कलेक्शन दिखाते हैं बागी आपको किसी नेक्स वीडियो में दिखाएंगे अगर आपको चैनल पसंद आए चीज़ें पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और बताइएगा आपको इस में से कौन सा सेट अच्छा लगा है थैंक्यू धन्यवाद बाई बाई